नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आप सभी को पता ही है आरबीआई असिस्टेंट का नोटिफिकेशन जो है वो जल्दी आ जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है कि कुछ पैटर्न आपको जानना ज़रूरी है अगर आप RBI Assistant 2023 को फोकस कर रहे हैं तो। तो आज हम लोग बात करेंगे कट ऑफ सेक्शन पे कि कट ऑफ सेक्शन आरबीआई का पहले क्या रहा है, किस तरह से आपको तैयारी करनी है ताकि 2023 का एग्जाम आपका प्रॉपरली यहाँ पे क्लियर हो जाए। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जो लास्ट टाइम आपका आरबीआई का एग्जाम हुआ था उसमें स्टेट वाइज आपकी कट ऑफ क्या थी, जो भी आपका स्टेट है एक बार आप देख लीजिएगा और उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को प्रॉपर मेंटेन करिएगा। आइए बात करते हैं। ये मेरे सामने मुझे 2021-22 का जब आरबीआई असिस्टेंट का नोटिफिकेशन आया था, जब उस, उस साल एग्जाम हुआ था, तो उसका ये आप कट ऑफ देख रहे होंगे। मैं आपको लाइन बाय लाइन यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपका जो जोन यहाँ पे दिख रहा है वो कौन सा है, अहमदाबाद। अब अहमदाबाद में अगर मैं कट ऑफ देखूंगा, एसटी की यहाँ पे 71 थी, एससी का 76 था, जनरल का यहाँ पे 82 कट ऑफ गया था, इस चीज को ध्यान रखिएगा। Then OBC का 80, 82, ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस का आपका 80 कट ऑफ गया। नेक्स्ट पे आते हैं, अहमदाबाद का जो जनरल का कट ऑफ था, मैं फिलहाल जनरल पे बात कर लेता हूं, आपकी जो भी कैटेगरीज हैं आप उसको एक बार आराम से प्रॉपर यहां पे देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका भोपाल का कट ऑफ 82 के आसपास था, देन भुवनेश्वर का कट ऑफ 89.50 था, देन आपका चेन्नई का कट ऑफ 87.75 था, देन आपका कट ऑफ जो चंडीगढ़ का था वो 90.75 था। नेक्स्ट आपका कट ऑफ जो हैदराबाद का था दैट इज 90.25। नेक्स्ट आपका कट ऑफ जो गुवाहाटी का था 86 आप देख रहे होंगे। जयपुर का कट ऑफ 89.25, जम्मू का कट ऑफ आपका 85.50, कोलकाता कट ऑफ 89.25 एंड कानपुर एंड लखनऊ का कट ऑफ भी आपका सेम 89.25, नागपुर का कट ऑफ 87 था, देन मुंबई का 85.25 था, पटना का मुंबई कट ऑफ आपका 85 था, पटना का 89 था, देन आपका तिरुवनंतपुरम का 86 था और न्यू दिल्ली का 89.25 ये कट ऑफ आपके जोन वाइज थे। एक और यहाँ पे आपके अलग अलग सेक्शन है जो कि मेंस का कट ऑफ था। तो हम लोग यहाँ पे प्रीलिम्स की बात कर लिए, अब एक बार मेंस का देख लेते हैं कि मेंस का कट ऑफ लास्ट टाइम पे कितना गया था। अगर मैं जोन वाइज यहाँ पे देखूंगा तो आप यहाँ देख सकते हैं, सबसे पहले अहमदाबाद की अगर मैं बात करूं तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इसका कट ऑफ आपका 120 था। इसके बाद आपका बेंगलुरु 105 के कट ऑफ आपका 105 के आसपास आपका कट ऑफ गया। नेक्स्ट अगर मैं यहां पे जाऊंगा भोपाल, भोपाल का कट ऑफ 119 था जनरल का, भुवनेश्वर का कट ऑफ 116 गया, देन चंडीगढ़ का कट ऑफ 124 गया। इसके बाद चेन्नई का कट ऑफ 121 था, गुवाहाटी का कट ऑफ 112 था, देन हैदराबाद का कट ऑफ 118 था, जयपुर का कट ऑफ आपका 121 था, जम्मू का कट ऑफ 117 था, कानपुर लखनऊ का कट ऑफ 120 था, देन कोलकाता कट ऑफ 128 था, मुंबई का कट ऑफ आपका 116 था, नागपुर का 123 था, न्यू दिल्ली का 123 था, पटना का 116 था और तिरुवनंतपुरम और कोची का कट ऑफ आपका 115 के आसपास गया था। आप यहां पे एक चीज देखिएगा, ये तो मेंस का पैटर्न हो गया, मेंस आपने देख लिया। प्रीलिम्स के अगर आप यहां पे नंबर देख रहे होंगे कट ऑफ के तो आपको समझ में आ रहा है ये आपका बयासी, यहां पे नब्बे के आसपास है। देखिए कभी भी पेपर अगर आपका कट ऑफ वाइज अस्सी के ऊपर जाता है, पचासी के ऊपर जाता है, इवन नब्बे के आसपास होता है, तो आप ये हमेशा जान लीजिए कि पैटर्न बहुत आसान पूछा जाता है। तो इस हिसाब से आपकी एक स्ट्रेटेजी ये होनी चाहिए कि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। जो भी आपका मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश का बहुत बेसिक पैटर्न, चाहे सिलॉग हो, इनइक्वालिटी हो, पजल हो, ये आपका क्लियर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर नाइनटी नाइनटी कट ऑफ जा रहे हैं तो ये बहुत जरूरी है कि आपके मैक्सिमम मार्क्स मैथ्स में, मैक्सिमम मार्क्स इंग्लिश में और रीजनिंग में तो आपके प्रीलिम्स लेवल पे आने चाहिए। सेम मैंने आपको मेंस का भी बता दिया, आप अपना स्टेट वाइज देख सकते हैं कि आपके स्टेट में लास्ट ईयर कट ऑफ कितनी गई थी। और भी कोई डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much, जय हिंद।